नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कुछ 3 दिन पहले रिचर्ड ब्रैनसन, जो कि आप देख सकते हैं तस्वीर में, ये व्यक्ति, ये अपने कुछ रॉकेट प्लेन में, उनका प्लेन कुछ इस प्रकार का है, virgin galactic company है, इस कंपनी इन्हीं की कंपनी है, तो इसके रॉकेट प्लेन में सवार होकर स्पेस टूरिज्म को ऑफिशियली किक Start कर देते हैं। इनकी जो रॉकेट प्लेन थी ये कुछ 86 किलोमीटर के हाइट तक जाती है और इसके साथ वो कहते हैं कि वो पहली कंपनी हो गए जो कि ऑफिशियली स्पेस टूरिज्म Start करवा रही है विश्व भर में। पर दोस्तों यहां पे कुछ ये जो इवेंट है, हालांकि मानव सभ्यता के लिए एक बहुत बड़ा इवेंट है, लेकिन इसके बावजूद ये कुछ सवालों के घेरे में आ गया है। कई एक्सपर्ट्स ऐसा कह रहे हैं कि इनकी जो हाइट है जिस पे ये ट्रैवल किए हैं वो ऑफिशियली स्पेस नहीं कहलाई जाई जा सकती। तो ये जिस हाइट पर गए हैं वो स्पेस नहीं है, तो इस वजह से ये इनकी जो कंपनी जो सर्विस प्रोवाइड कर रही है उसमें अगर आप ट्रैवल करेंगे तो आप स्पेस फेयरर नहीं कहलाएंगे। तो यहां पर क्या सच है, क्या ये स्पेस फेयरर हैं या नहीं है? तो सवाल यहां पर उठता है ये Space Start कहां पर होता है? तो क्या रिचर्ड ब्रैनसन अंतरिक्ष तक सच में पहुंचे हैं या नहीं पहुंचे हैं? तो आज हम इसी को जानेंगे, समझेंगे। तो दोस्तों जो मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम kinjal चौधरी है। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे और साथ ही साथ ये मेरी अनअकैडमी प्रोफाइल है जहां पर आप मुझे फॉलो करें तो मेरे द्वारा बनाई गई फ्री स्पेशल क्लासेस आपको उनकी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ज्यादा न्यूज में कवर हो रहा है, काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी हो चुकी है। To obscurity and beyond, did Richard Branson really make it into space? Did Richard Branson really make it into space? Technically, it depends on who you ask. New space race. Did Richard Branson really travel to space? And how the flight stacks up against Jeff Bezos? तो अलग अलग सवाल अलग अलग इंडिया से लेके विदेश भर के अखबार में चल रहे हैं। तो सवाल यहाँ पर सच में यही उठ रहा है, रिचर्ड ब्रैनसन ऐसी फोटो तो खिंचवा लिए हैं माइक्रोग्रेविटी का मजे लेते हुए, कुछ 5-6 मिनट उन्होंने मजे लिए हैं इस माइक्रोग्रेविटी के। तो सवाल उठता है क्या इसके बावजूद ये स्पेस में नहीं जा पाए? <laughs> तो ये गए या नहीं गए? तो दोस्तों ये बहुत सवाल तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसका जवाब मैं आपको अभी बता देता हूं। ये निर्भर करता है आप किससे ये सवाल पूछते हैं, लेकिन इररिस्पेक्टिव ऑफ the fact वो स्पेस गए या नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम स्पेस को डिफाइन कर दें। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमारे पास होना चाहिए और इसका जवाब भी होना चाहिए। क्यों ये इंपॉर्टेंट है? तो दोस्तों अगर स्पेस डिफाइंड नहीं है तो क्या होगा? मान लीजिए एक सैटेलाइट है, कुछ चाइना के ऊपर 55 माइल्स के हाइट पे ये ऑपरेट कर रही है।
चाइना के ऊपर। अगर Space का लिमिट 50 माइल है तो सही बात है 55 माइल्स पे ऑपरेट कर रही है, कोई दिक्कत नहीं है, आउटर Space हो गया, कोई मिलिट्री एग्रेशन नहीं है। पर अगर Space 60 माइल्स हुआ तो, अगर Space 60 माइल्स हो गया तो जाहिर सी बात है आप उस कंट्री के एयर Space को वायलेट कर रहे हैं और ये क्या है, एक एक्ट ऑफ मिलिट्री एग्रेशन है। तो बहुत जरूरी है कि हम Space को डिफाइन करें, तो इसलिए इसको इंटरनेशनली हमें कुछ करना चाहिए। खैर छोड़िए, वो बात की बात है, फिलहाल इस पर आते हैं कि Space को कैसे डिफाइन कर सकते हैं। तो मोस्ट एक्सपर्ट से आप पूछें तो वो कहते हैं Space आप वहां पे डिफाइन कीजिए जहां पे orbital dynamic forces aerodynamic forces से ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएं। तो इसके लिए कोई एक सिंगल पॉइंट नहीं है। तो दोस्तों ये क्या हुआ कि कोई भी बॉडी अगर रोटेटिंग मोशन में घूम रहा है तो वो जो फोर्सेस एक्सपीरियंस कर रहा है वो क्या है, ऑर्बिटल डायनामिक फोर्सेस। और एटमॉस्फेयर के ऊपर जब प्लेन चल रहा है तो वो कैसे हवा में एयर को जब वो मूव कर रहा है उसमें तो वो कैसे फोर्सेस को पार करता हुआ जा रहा है, तो उसमें एरोडायनामिक फोर्सेस है। तो दोस्तों जब रोटेशनल मूवमेंट वाला फोर्सेस इस हवा में ऊपर नीचे होने वाले फोर्सेस को सुपरसीड कर जाए तो हम कहेंगे वो पॉइंट क्या हो गया, Space हो गया। पर दोस्तों दिक्कत की बात क्या है ना, ये aerodynamic forces and orbital dynamic forces, orbital dynamic forces निर्भर करता है किसी भी ऑब्जेक्ट के मास पर और उसका क्या ऑर्बिट है, कितना रेडियस का ऑर्बिट है उस पर वो निर्भर करेगा। तो जाहिर सी बात है ये कोई एक पॉइंट पर पहुंच पाना बहुत मुश्किल है जहां पर हम कह सके Space शुरू होता है। तो कोई सिंगल पॉइंट नहीं है ऐसा जहां पर Space शुरू होता है, लेकिन मोस्ट एक्सेप्टेड डेफिनेशन है आउटर Space का karman line. तो दोस्तों karman line क्या है? तो दोस्तों अगर आप देखें तो एक हंगेरियन अमेरिकन इंजीनियर थे थियोडोर वॉन कार्मेन। तो उन्होंने कहा कि 50 माइल लिमिट होनी चाहिए या फिर 80 किलोमीटर की लिमिट होनी चाहिए, क्योंकि ये वो पॉइंट है जहां पे एयर बहुत पतला है और इस वजह से इस हाइट के बाद प्लेन ऊपर नहीं उड़ पाएगा, तो एरोडायनामिक फोर्सेस यहां पे एक्टिव नहीं हो पाएंगे। यहां पे अगर आप देखें तो एरोडायनामिक फोर्सेस नहीं, रादर यहां पर आप देखें तो ऑर्बिटल डायनामिक फोर्सेस का रोल बढ़ जाएगा। तो इसीलिए उन्होंने कहा ये 50 माइल लिमिट या 80 किलोमीटर होना चाहिए। कुछ वर्ष बाद उन्होंने क्या किया, इस 80 किलोमीटर को ही राउंड अप कर दिया और कहा 100 किलोमीटर और 62 माइल्स होना चाहिए। तो इसके बाद से इंटरनेशनली क्या हो गया, 62 माइल से 100 किलोमीटर पे karman line हमने तय कर दिया। और यही अगर आप देखें तो फेडरेशन एरोनॉटिक इंटरनेशनल स्विट्जरलैंड की एक संस्थान है, उसने भी आउटर Space का लिमिट karman line मान लिया कुछ 100 किलोमीटर पे। और इसी FAI के डेफिनेशन को बहुत सारे अलग अलग एजेंसीज भी मानते हैं। तो अगर आप मोस्ट लोग, मैक्सिमम लोग जिस डेफिनेशन को मानते हैं वो क्या है, Karman line at the height of 62 miles या फिर 100 किलोमीटर।
वहीं दोस्तों अगर आप यूएस की बात करें तो यूएस का कोई ऑफिशियल डेफिनेशन नहीं है, कोई लॉ में डेफिनेशन नहीं है, लेकिन US air force, NOAA and NASA ये 50 माइल्स का डेफिनेशन मानते हैं, यानी 80 किलोमीटर का डेफिनेशन मानते हैं और कहते हैं यही बाउंड्री है जिसके बाद Space Start हो जाता है। तो अगर कोई भी व्यक्ति इस 80 किलोमीटर बाउंड्री के ऊपर चला जाता है तो एयरफोर्स उसको एस्ट्रोनॉट के विंग्स दे देती है और कहती है आज से आप एस्ट्रोनॉट हो गए। तो वो फ्लायर्स एस्ट्रोनॉट हो जाएंगे अगर वो 80 किलोमीटर के बाउंड्री को पार कर गए। 50 माइल्स क्यों? क्योंकि दोस्तों अगर आप देखें तो ये लोएस्ट लिमिट है जहां पे सैटेलाइट्स फ्लाई कर सकते हैं। 50 माइल्स के बाद आप देखें दोस्तों इसके नीचे फ्रिक्शन इतना ज्यादा हो जाएगा कि जो सैटेलाइट है वो अपना ऑर्बिट जल्दी लूज कर देगी और धीरे धीरे अपना एल्टीट्यूड भी लूज करना शुरू कर देगी और कुछ टाइम में बर्न हो जाएगी, यानी जल जाएगी फ्रिक्शन के वजह से। तो इस वजह से क्या चुना उन्होंने, 50 माइल्स का डेफिनेशन लिया है, 80 किलोमीटर्स का। अन्य रिसर्चर की बात करें दोस्तों तो आज के टाइम में कई अलग अलग लोग अलग अलग आंसर्स आ रहे हैं, जितने लोग उतने जवाब। तो यूनिवर्सिटी ऑफ कैलगरी की बात करते हैं तो ये कहते हैं कि 118 किलोमीटर होना चाहिए Space की लिमिट, क्योंकि वहां पे अर्थ के एटमॉस्फेयर में हवाएं चल रही हैं और वहां तक कुछ चार्ज पार्टिकल्स देखने मिलते हैं, तो 118 किलोमीटर लिमिट तय कर दीजिए। वहीं जोनाथन सी मैकडॉवेल, अगर आप Harvard Smithsonian Center for Astrophysics की बात करें जहां से ये आते हैं, तो ये कहते हैं कि 80 किलोमीटर बढ़िया है, क्योंकि यहां पे आप देखें तो ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मिसोस्फेयर है और वो कहते हैं मिसोस्फेयर के आगे Space होना चाहिए और ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर तक, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर एंड मिसोस्फेयर तक एटमॉस्फेयर मान के चलते हैं और इसके बियॉन्ड आउटर Space यानी 80 किलोमीटर तक जहां तक कुछ मिसोस्फेयर आपको देखने मिलेगा most parts of the earth में, मोस्ट या अर्थ में। तो दोस्तों यहां पे अब सवाल उठता है क्या रिचर्ड ब्रैनसन Space पहुंचे या नहीं पहुंचे, अंतरिक्ष तक पहुंचे या नहीं पहुंचे? तो इसका जवाब है, अगर आप नासा का डेफिनेशन देखें तो वो तो कहते हैं कि भाई कितना डेफिनेशन है, 50 माइल्स है ना, या फिर 80 किलोमीटर्स। तो ये तो भाई 86 किलोमीटर तक गए हैं, जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया 86 किलोमीटर तक पहुंचे। तो नासा के अनुसार तो रिचर्ड ब्रैनसन खुश हो गए, वो देखिए माइक्रोग्रेविटी की फोटो डाले भी हैं, तो नासा के अनुसार तो ये पहुंच गए Space पर। और कुछ एस्ट्रोनॉट जैसा ही उनको भी अगर नासा के द्वारा भेजे जाते तो उनको एस्ट्रोनॉट का भी बैज मिल जाता। हालांकि एस्ट्रोनॉट को बहुत ज्यादा शारीरिक श्रम, exercise, training and selection process, disappointment झेलना पड़ता है, उसके बावजूद सब कुछ मान के चलते तो भी इनको वो उनको 80 माइल्स का बैरियर पार करने पे इनको एटलीस्ट बैज तो मिल जाता। वहीं दोस्तों अगर आप karman line के डेफिनेशन के अनुसार चले तो रिचर्ड ब्रैनसन Space नहीं पहुंच पाए हैं। जो भी है दोस्तों, इसको बहुत अच्छे से ब्लू ओरिजिन, जो कि राइवल कंपनी है virgin Galactic की, ब्लू ओरिजिन किसकी कंपनी है आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा कौन सी कंपनी है, आप सब उससे रोज रूबरू होते हैं। तो ब्लू ओरिजिन ने देखिए क्या ट्वीट किया है, सिर्फ 4% लोग दुनिया के 80 किलोमीटर को रिकॉग्नाइज करते हैं एज Space, यानी 96% लोग किसको रिकॉग्नाइज करते हैं, Space कहां से Start होती है, karman line 100 kilometre. तो आप अगर ब्लू ओरिजिन से ट्रैवल करेंगे तो आप karman line को भी के भी ऊपर ट्रैवल करेंगे, लेकिन Virgin Galactic में जाएं तो आप कुछ 86 किलोमीटर पे ही ट्रैवल कर रहे हैं, तो आप karman line को पार नहीं कर रहे, तो आप ट्रू सेंस में as per Blue Origin space पर नहीं जा रहे। वहीं अगर आप देखें तो बाकी चीज भी कहते हैं कि ब्लू ओरिजिन में जाएंगे तो सच में रॉकेट से जाएंगे, वहीं आप Virgin Galactic से जाएंगे तो आप रॉकेट प्लेन में बैठ के जा रहे हैं, तो आप ट्रू सेंस में रॉकेट का भी मजा नहीं ले रहे। और प्लेन के जैसा ही विंडो है Virgin Galactic का, वहीं इसमें जाएंगे तो लार्जेस्ट विंडो है इन Space जो ये ऑफर कर रहे हैं। और बाकी भी बहुत सारी सिस्टम्स इन्होंने बातें बताई हैं एंड <clears throat> तो वो सारी चीजें भी जो हमारे काम की नहीं है, बट बॉटम लाइन is ये 100 किलोमीटर के भी ऊपर ट्रैवल करने वाली है, तो आपके पास पैसे हैं, आप जाने का सोच रहे हैं तो मेरा मानना है आप ब्लू ओरिजिन से जाएं, क्योंकि आप karman line के भी ऊपर जाएंगे। तो जो भी है दोस्तों, जब भी अनअकैडमी पर आए यूज the code KC10, क्योंकि इससे आपको सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलेगा, बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे, और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography optional को कवर करेगी। वहीं दोस्तों अनअकैडमी में अगर आप देखें तो इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं एंड इनके द्वारा बनाया गया सारा कोर्स आपको मिलेगा अगर आप अनअकैडमी ज्वाइन करें तो आप देख सकते हैं। वहीं दोस्तों मैं आपको और भी बता देता हूं तो Unacademy mega combat subscription test भी चल रहा है और साथ ही साथ आज आखिरी दिन है इस कॉम्बो ऑफर का, तो आज इसका बेनिफिट उठाएं, 45% डिस्काउंट, 25 + 10 + 10 + 10, तो अभी है इसका मौका। बाकी दोस्तों अनअकैडमी प्रॉमिस है, 14 जुलाई को खत्म हो रहा है एंड यानी आज खत्म हो रहा है। दोस्तों इसका बेनिफिट उठाएं, गारंटीड सब्सक्रिप्शन टिल मेंस है, अनअकैडमी प्रॉमिस है, 2 साल के सब्सक्रिप्शन के साथ 1 साल सब्सक्रिप्शन आपको एक्सटेंड मिलेगा अगर आप एग्जाम नहीं क्लियर कर पाते हैं। अनअकैडमी नोट्स मिल रहे हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में है, टेस्ट सीरीज मिल रहे हैं आपको, 80 टेस्ट हैं, 50 प्रीलिम्स 30 मेंस के टेस्ट हैं। वहीं दोस्तों आपको लोन भी प्रोवाइड किया जा रहा है और कॉम्बो में तो भयानक डिस्काउंट है। इसके सिवा दोस्तों आइकनिक एंड प्लस के कोर्सेज के कॉस्ट आप देख सकते हैं, 2 साल का प्लस का कॉस्ट है 64,800 रुपए, 2 साल के आइकनिक का कॉस्ट है 1,04,175 रुपए। वहीं दोस्तों आप देखिए अगर ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन देखें तो इसकी 1 साल की कॉस्ट है 24,750 रुपए। और 14 जुलाई को दोस्तों नए बैचेस भी Start हो रहे हैं, यानी आज से, तो आज सब्सक्रिप्शन ले लें, फ्री टेस्ट सीरीज भी है, इसका हिस्सा बने using the code KC10। Thank you so much for joining, have a great day.